नमस्कार, City Post live के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। आपके जहन में भी एक सवाल उठेगा कि आखिर नीतीश कुमार, जिनका सेकुलर क्रेडेंशियल बहुत हाई है, जो सेकुलर क्रेडेंशियल के लिए पूरे देश में जाने जाते हैं, आखिर उनके दरवाजे पर माथा टेकने क्यों भगवा नेता पहुंच रहे हैं? जी हां, BJP के कट्टर हिंदुत्व की छवि वाले नेता क्यों नीतीश कुमार के दरबार में माथा टेकने पहुंच रहे हैं? दरअसल बिहार में एनडीए के सबसे बड़े नेता नीतीश कुमार हैं, उन्हीं के चेहरे पर BJP को बिहार में चुनाव लड़ना है। और जिस तरह से BJP ने आधा आधा सीटें दी हैं जेडीयू को, BJP ने सत्रह सीटें जेडीयू को देकर नीतीश कुमार के महत्व को स्वीकार कर लिया है और नीतीश कुमार के चेहरे पर ही BJP के सांसद यहां पर चुनाव में जाकर वोट मांगेंगे। ऐसे में नीतीश कुमार के दरवाजे पर हर BJP के नेता चुनाव क्षेत्र में जाने से पहले माथा टेकने पहुंच रहा है। हर नेता जाए ठीक है, लेकिन वैसे नेता जो नीतीश कुमार के साथ जिनका छत्तीस का रिश्ता रहा है, जिनका जिनकी छवि कट्टर हिंदुत्व की है, उनका नीतीश कुमार के दरवाजे पर जाना थोड़ा अजीब सा लगता है। giriraj singh जो लगातार सुर्खियों में बने रहते थे, वैसे लोगों के घर जाने के कारण, वैसे लोगों के से जाकर जेल में मिलने के कारण, जिन पर सांप्रदायिकता फैलाने का आरोप है, जिन पर सांप्रदायिक हिंसा में भाग लेने का आरोप है। giriraj singh पिछले दिनों जेल में जाकर मिले थे ऐसे लोगों से जिनको जेल भेजा गया है सांप्रदायिक हिंसा और सद्भाव बिगाड़ने के लिए। और नीतीश कुमार की पुलिस को भी निशाने पर लिया था, सरकार को निशाने पर लिया था और कहा था कि हिंदुत्व के खिलाफ सरकार काम कर रही है, हिंदुओं को चुन चुनकर फंसा रही है। लेकिन अब वही गिरिराज नीतीश कुमार के दरवाजे पर सबसे पहले पहुंचे बेगूसराय जाने के पहले, और एक संदेश देने की कोशिश की कि पहले जो भी होता रहा है आप उसको भूल जाइए और एनडीए के जो उम्मीदवार हैं उनको जिताने में अपना जी जान लगा दीजिए। तो आज ashwani chaubey पहुंचे। ashwani chaubey भी कट्टर हिंदुत्ववादी नेता हैं और उनकी छवि भी एक कट्टर हिंदुत्व की है। आज वो भी नीतीश कुमार से मिलने पहुंचे। नीतीश कुमार से मिलने के बाद उन्होंने क्या कहा सुनिए।
लोग भानुमति का पेटारा जो है, ये कोई इधर गिरेगा, कोई उधर गिरेगा, कोई हिंद महासागर में डुबकी लगाएगा, कोई बंगाल की खाड़ी में डुबकी लगाएगा। ये सारा ये सा, सारा गठबंधन ये महाठगों का, ये कांग्रेस के लोगों ने और तमाम यूपीए के लोग, इन्होंने ठग को खड़ा किया है जगह जगह पर, ठगने वाले लोग, और उनका कुछ भी चलने वाला नहीं है।
tej pratap कह रहा है कि अपने ससुर के खिलाफ लड़ेगा।
पूरी देश के अंदर जनता का मिजाज बन गया है कि फिर एक बार मोदी सरकार और इस बार अब की बार 400 से पार, 400 से पार और बिहार में चालीसों के चालीसों सीट पर इनके दांत खट्टे होंगे और ये सारे लोग जानते हैं लड़ाई है भ्रष्टाचार बनाम ईमानदार सरकार की, लड़ाई है वंशवाद परिवारवाद बनाम राष्ट्रवाद की।
तेज प्रताप। सर तेज प्रताप।
हम उन राष्ट्रवादियों के साथ साथ पूरे देश में हम छक्का लगा रहे हैं, 400 से ज्यादा सीटें हमें आई
तो आपने देख लिया कि किस तरह से BJP के कट्टर हिंदुत्व की छवि रखने वाले नेता नीतीश कुमार के दरबार में माथा टेक रहे हैं और वहां से ही अपने चुनाव क्षेत्र के लिए वोट मांगने निकल रहे हैं। लेकिन ashwini choubey पूरी तरह से आश्वस्त हैं कि चालीसों सीट पर BJP जीतेगी, पूरे देश में 400 से ज़्यादा सीटें narendra modi की पार्टी BJP को मिलेगी और फिर से narendra modi सत्ता पर काबिज होंगे। लेकिन जब ये पत्रकारों ने सवाल उनसे पूछा कि तेज प्रताप यादव अपने ससुर चंद्रिका राय के खिलाफ चुनाव मैदान में उतरने का ऐलान कर चुके हैं, तब ashwini choubey ने क्या कहा उसको भी जरा गौर से सुनिए, तब पता चलेगा कि क्या गुल खिला रहा है तेज प्रताप का ये स्टैंड।
ये तेज प्रताप कह रहे हैं कि हम अपने ससुर के खिलाफ लड़ेंगे।
तेज प्रताप ने है वो किसके खिलाफ? अरे पहले तो हम चाहेंगे ससुर पिता तुल्य होते हैं, वो पिताजी के खिलाफ लड़ते तो ज्यादा आनंद आता। क्या मुझे लगता है कि आप भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़े।
तो आपने सुन लिया, ashwini choubey कह रहे हैं कि ससुर तो पिता के समान होता है, तेज प्रताप को अपने पिता के खिलाफ चुनाव लड़ना चाहिए था, अपने पिता के खिलाफ लड़ाई लड़नी चाहिए थी, तब संदेश जाता जनता में कि भ्रष्टाचार के खिलाफ वो लड़ाई लड़ रहे हैं। आपको पता है कि लालू यादव सजा याफ्ता है चारा घोटाले में, रांची के रिम्स में उनका इलाज चल रहा है, उनकी जमानत याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई भी चल रही है, उनके बेटे तेजस्वी यादव भी फंसे हुए हैं रेलवे होटल टेंडर घोटाले में, और उनकी पत्नी भी फंसी हुई है, बेटी भी जांच के दायरे में है, तो सारा परिवार जांच के दायरे में है केवल तेज प्रताप को छोड़कर। ऐसे में ashwini choubey तेज प्रताप को सलाह दे रहे हैं कि अपने पिता के खिलाफ अगर बगावत का बिगुल फूकेंगे, अपने पिता के खिलाफ लड़ाई का ऐलान करेंगे तो आपकी छवि निखरेगी और लोगों में ये संदेश जाएगा कि आप भ्रष्टाचार के खिलाफ हैं। तो देखिए किस तरह से BJP के नेता तेज प्रताप को उकसा रहे हैं अपने पिता के खिलाफ बिगुल फूकने के लिए। आपको ये कार्यक्रम अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ खूब इसको शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।